हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि threading कैसे करते हैं। ख़ास करके जो chik, chin, jaw line, side locks, ये वाले जो एरियाज़ होते हैं, इन जगह की threading कैसे की जाती है, यही चीज़ मैं आज आपसे शेयर करने जा रही हूँ। तो ये मेरी क्लाइंट हैं और इनका जो side locks है, ये चीज़ थ्रेड किया जा रहा है। तो कैसे खड़े रहना है, जिस तरीके से आईब्रोज जब करते हैं तो जो लेफ़्ट साइड का होता है, मतलब हमारी तरफ से लेफ़्ट, यानी क्लाइंट का जो राइट साइड होता है, अगर हम उसका threading कर रहे हैं तो सामने की तरफ से threading स्टार्ट की जाती है, क्योंकि जो हेयर होता है, side locks का हेयर या फिर chik का हेयर या जो लाइन का हेयर, ये तीनों एक ही साइड में है। ओके, तो ये सारा नीचे की तरफ से हेयर ग्रो किए हुए रहता है, डाउनवर्ड में होता है। तो हमें सामने की तरफ से रहना होता है ताकि उल्टी दिशा में अगर हम हेयर निकालेंगे, थ्रेड को उसमें फंसाएंगे तो वो आसानी से फंस जाएगा और हेयर रिमूव हो जाएगा, threading हो जाएगी। तो इसी तरीके से हेयर को थ्रेड करना है, side locks हो या फिर chik हो या chin हो या फिर जो लाइन हो। जो लाइन उसको बोलते हैं कान से लेकर जो chin का एरिया होता है, लोअर chin, उस एरिया को कहते हैं जो लाइन। वो जो एक लाइन सा फॉर्म होता है उसको बोलते हैं जो लाइन। ओके, तो वहाँ पर भी हेयर उसी दिशा में होता है और बस उसको उल्टी दिशा में थ्रेड करना है। threading करते करते अब मैं chin पे आ चुकी हूँ और chin को कैसे करना है, chin के पास वाला जो स्किन होता है वो थोड़ा सा लूज़ होता है जनरली, वो उतना टाइट नहीं होता है जितना कि जो लाइन का टाइट होता है। तो जो chin का एरिया होता है ख़ास करके लोअर लिप्स के पास का, तो वहाँ पर स्किन हमारी से थोड़ी अंदर की तरफ होती है, तो वहाँ पे भी हेयर होते हैं, छोटे-छोटे हेयर्स होते हैं, तो उनको निकालने के लिए लोअर लिप्स को अंदर की तरफ दबाते हैं मुंह के ही अंदर, और फिर वहाँ की स्किन टाइट हो जाती है। Then अच्छे से वहाँ पे threading हो जाती है। threading करने से पहले हमेशा पाउडर ज़रूर अप्लाई करना चाहिए और जब भी अगर मान लेते हैं पसीना हो रहा है तो फिर दोबारा से पाउडर उसको क्लीन करके एक बार उसको हैंकी वगैरह से पोंछ के, टिश्यू टॉवल से पोंछ के फिर से पाउडर अप्लाई करें और then उसके बाद फिर से आप threading स्टार्ट करें। तो पाउडर अप्लाई करने से क्या होता है कि जो भी रोएँ हो, होती हैं, जो भी एक्स्ट्रा जो हेयर्स हैं वो स्किन से थोड़ा सा ऊपर उठ जाती हैं, वो ड्राई हो जाती हैं। इस वजह से threading करने में आसानी होती है। बस यह बहुत ही आसान सा तरीका है, बस आपको पोजीशन याद कर लेना है कि बस उल्टी दिशा में खड़े रहना है और threading आपको कर लेनी है। जिस भी एरिया का threading किया जाता है उसके बाद आपको जेल, क्रीम, टोनर या एस्ट्रिजेंट से आपको थोड़ा सा मसाज ज़रूर कर लेना चाहिए ताकि जो स्किन रेड हुई रहती है या पिंक हुई रहती है वो ठीक हो जाए, हील हो जाए। मैं फिर मिलती हूँ आपको अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.